एप्स पर्मिसन सेटिंग्स नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर सीखो हिंदी में तो दोस्तों आज की वीडियों बात करने वाले हैं अगर आपके पास भी जीओ फोन नेक्स्ट और दोस्तों आप इसमें एप पर्मिसन सेटिंग्स को ढूंड पर आपको आ जाना है सिम्प्ली अपने फोन के मेन्यू में जैसे उस तो आपने फोन के मेन्यू में आएंगे तो आपके सामने के इंटरफेश हो हो जाएगा फिर यहां पर आपको प्येज को स्लाइट करके सेटिंग्स वाले ओप्षण को ढूंड लेना है फिर दोस्तों आप को setting वाले option पे करना है touch जैसे उस्तों आप इसके करेंगे touch तो यहाँ पर आपको अपने page को slide करना है थोड़ा सा उपर की तरफ तो दोस्तों यहाँ पर सामने भी मिल जागा app and notification वाला option तो आपको इसके करेंगे touch तो आपके सामने भी interface फिर शो हो जाएगा फिर आपको यहां पर मिलेगा see all तो देखे फिर यहां पर जितने भी हमारे एप से यहां पर show कर रहा है तो see all वाले option पर करना आपको touch जैसे उस तो आप इस पर करेंगे touch तो यहां पर आपके सामने सारे एप शो हो जाएंगे जो भी एप आपके mobile phone में available है अगर दोस्तों आपको किसी एप के permission की setting करना है जैसी कि suppose that हम यहां माल लेते है एप lock वाले option को तो हम जब इस वाले एप को open करते हैं तो यहां पर आपको हमने deny कर रखा है allow नहीं करा camera option को अगर आप इस app के permission की setting करना चाहते है तो आपको इस पर करना पड़ेगा touch तो देख फ्रेंड्स यहां पर touch करना है allow only while using this app और दोस्तों यहां पर second number पर एक point और है ask every time तो आप zone सच है उसको आप select कर सकते हैं तो जैसे हम दोस्तों इस पर कर करेंगे touch allow only while using this app तो यहां पर देखेंगे select कर लिया आप इसको कर देते हैं back बैक करने का देखेंगे friends तो यहां पर हमने camera वाले option को allow कर दिया है app lock में तो इस तरह के दोस्तों आप इसको allow कर सकते हैं और अगर दोस्तों आपको deny करना है तो same app इसी पर आकर यहां पर आपको इसी भी एप के permissions को allow और deny कर सकते हैं मतलब उसको आप चालू और बंद कर सकते हैं okay friends अगर आपको वीडियो चली प्लीज को like कीजिएगा and make subscribe कीजिएगा thank you so much